Hello guys, welcome back to my YouTube channel Safety Management Study Guys, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है How to do Risk Assessment आज हम जानेंगे Risk Assessment किसी जॉब का कैसे करते हैं आप सब जानते हैं Risk Assessment के लिए Total 5 Steps होता हैं बट हम यहाँ Steps की बात नहीं करेंगे हम जानेंगे अगर Risk Assessment करना हो तो उसके लिए हमारे पास क्या क्या होना चाहिए अगर आपको Steps जानना है तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया है वहाँ से देख सकते हैं तो आईए आज की इस informative वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो informative लगे तो वीडियो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें रिस्क असेस्मेंट करने के लिए कुछ arrangements करने होते हैं जैसे की रिस्क असेस्मेंट किस location और किस activity का करना है तो सबसे पहले ये decide करे location क्या है और activity क्या है activity से कौन-कौन effect होगा रिस्क असेस्मेंट में उन्हें भी include करें फिर एक team ready करें जो रिस्क असेस्मेंट में participate करेंगे कुछ documents भी चाहिए जैसे की रिस्क असेस्मेंट format रिस्क असेस्मेंट format का link description में दिया है आप download कर सकते हैं फिर reference के लिए कोई previous risk assessment है तो उसे भी study कर लें सपोज कोई equipment का risk assessment कर रहे है तो safety manual या user manual भी study करें अगर equipment में कोई chemical related activity है तो MSDS भी read करें activity के बारे में और जानकारी के लिए inspection checklist भी read कर सकते हैं इन सभी documents से आपको equipment से related क्या hazards है और क्या precaution लेना चाहिए ये पता लगेगा सभी data collect करके अभी team के साथ location विजिट करें on site देखें क्या possible risk और hazards है उन्हें कैसे control कर सकते हैं सारी findings risk assessment form में fill करें risk assessment form fill करते समय या risk assessment करते समय risk assessment के सभी steps और contents का ध्यान रखें तो इस तरह से risk assessment कंप्लीट कर सकते हैं